Hi friends, Madhu's food fun health में आप सबका स्वागत है और आज मैं आपके साथ बनाने जा रही हूँ बहुत ही टेस्टी सर्दियों के लिए, स्पेशली सर्दियों के लिए गोंद के लड्डू, जिसमें हम खूब सारे dry fruits और खूब सारा देसी घी डालेंगे। तो चलो भाई, गिल्ट भी रख लो कि हम बहुत सारा घी इस्तेमाल करने वाले हैं, लेकिन चीज़ बड़ी अच्छी बनने वाली है। आ जाओ बनाते हैं आज गोंद के लड्डू, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। एक बार खाओगे तो हमेशा बनाओगे। तो सबसे पहले गैस ऑन, उसका फ्लेम कर दिया है मीडियम टू लो के बीच में, और नारियल का ये बूरा मैं डाल रही हूँ, तीन चौथाई कप नारियल का बूरा है। इसको हम सूखा ही इसके अंदर चला लेंगे पैन के अंदर, और ये गुलाबी होने तक इसको थोड़ा भून लेंगे। पर्पज़ ये है हमारा बाद का काम थोड़ा सा आसान हो जाएगा। अब ये भुन गया हमारा नारियल का बूरा। अब जा रहा है तिल। तो तिल भी मैंने आधा कप ले लिया है, सफ़ेद तिल होते हैं ना, तो ये आधा कप ले लिया है। बस इसको भी थोड़ा भून लेंगे और चटक चटक देखो बोलेगा तो बस इसको निकाल लेंगे। घी थोड़ा सा डालेंगे उसमें। अब जा रहे हैं आधा कप बादाम। बादाम को अच्छे से हम लोग इसमें तल लेंगे। मोस्टली मैं रोस्ट करती हूँ ये चीज़ें, पर आज क्योंकि देसी घी इस्तेमाल करना ही है तो भैया बहती गंगा में हाथ धो ही लो, कोई बात नहीं। तो ऐसे ही हो गए। ये आधा कप मेरे काजू, ये भी मैंने तल लिए। थोड़ा सा घी और ऐड करूँगी क्योंकि अब जाने वाली है गोंद। ये आधा कप गोंद है, ये एडिबल होती है ना, जो शरीर को ताकत देती है। इससे जैसे कमर दर्द है या जिनके जोड़ों में दर्द रहता है ना, उनके लिए सर्दी में बहुत अच्छी रहती है। तो बस इसको मैंने बना लिया, देखिए फ्राई कर दिया। और अब मैंने ले लिया है अपना चटनी जार और अब इसमें एक एक करके हम कोर्स ग्राइंड करेंगे। तो बादाम डाल रही हूँ, इसको मैं एक्चुअल दिखा रही हूँ कि इसको कितना चलाना है। बस समझिए जैसे कि चला के और छोड़ना है, चला के और छोड़ना है। तो ऐसे दो तीन बार करेंगे। अगर आप ज़्यादा चलाएंगे तो बिल्कुल पाउडर हो जाएगा। अगर आप पाउडर प्रेफर करते हैं तो ज़रूर उस तरीके से कीजिए, कोई इशू नहीं है। तो ऐसे ही मैं काजू भी करने वाली हूँ। उसको अलग से इसलिए कर रही हूँ क्योंकि कंसिस्टेंसी डिफरेंट होती है। बादाम थोड़े हार्ड होते हैं, काजू थोड़े से सॉफ्ट होते हैं। तो दोनों को इकट्ठा करेंगे तो काजू तो बिल्कुल पिस जाएंगे और बादाम नहीं होंगे। अब गोंद की बारी, गोंद भी इसी तरीके से, तो ये कुछ ऐसी दिखेगी। तो चलिए बेसिक तैयारी हम लोगों ने कर ली है। अब कढ़ाई में जाने वाला है भाई खूब सारा घी। तो देखिए बहुत सारी चीज़ों में घी है ना, मेरे वहाँ गोंद में भी घी जमा हुआ है और आपके काजू और बादाम में भी है। तो फिलहाल मैं इसमें एक कप देसी घी डाल रही हूँ और उसमें दो कप आटा डाल रही हूँ, गेहूं का आटा।
तो इसको अब हम भुनेंगे और फ्लेम जो हमारा रहेगा वो मीडियम और लो के बीच में रहेगा, उससे ज़्यादा मत रखिएगा, क्योंकि अगर आप इसको हाई फ्लेम पे लेके जाएँगे तो आटा आपका जो है जल जाएगा और अंदर से कच्चा कच्चा रह जाएगा। अगर आप अच्छे से भुनना चाहते हैं ना तो इसको लो फ्लेम पे रख के और मीडियम फ्लेम पे रख के ही आपको करना है। मीडियम पे करिए, फिर अगर लगता है कि थोड़ा सा ज़्यादा ब्राउन हो रहा है या पकड़ रहा है नीचे से तो उसको लो पे कर दीजिए। तो पर्पज़ ये है कि कढ़ाई की जो हीट है उसको बैलेंस करना है। तो मैं आपको बस स्टेजेस दिखा रही हूँ, देख लीजिए, ऐसे भुनता जाएगा। जब भुन गया, ऑलमोस्ट भुन गया, तो सबसे पहले उसमें नारियल और तिल जो हमने भुन के रखा था ये डाल देंगे। अब देखिए, भुनने का पहले फ़ायदा ये है ना, आपने सिर्फ आटा भुना और ये आपने क्योंकि अलग से भुन के रखे थे तो अब सिर्फ आपको इनको मिक्स करना है इसके अंदर। और अब जा रहे हैं हमारे dry fruits, काजू और मैंने डाले बादाम। आपके पास जो भी हो ना, आप इसमें खरबूजे के बीज, तरबूज के बीज डाल सकते हो। ये गई गोंद। अच्छा, कुछ लोग ना इसको आ, वो हमाम दस्ते पे पीस के भी डालते हैं। तो अगर आपको दर, काफ़ी दरदरा रखना है ना तो आप हमाम दस्ते में भी पीस के डाल सकते हैं, लेकिन हमें वो क्रंच मुंह में आता हुआ अच्छा नहीं लगता, इसलिए हम पूरा पीस देते हैं। और अब मैं यूज़ करने वाली हूँ देसी खांड। गैस मैंने कर दिया बंद, पूरा भुन गया ना, तो अब ये कम से कम साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम जो है ना, ये मेरी देसी खांड इसमें जा रही है। ये शुगर से थोड़ा सा बेटर ऑप्शन होता है, बस इसलिए मैंने ये मंगाया है। शुगर थोड़ा सा कहते हैं उसमें केमिकल सल्फर वगैरह होता है, ये थोड़ा केमिकल फ्री माना जाता है, तो ऑर्गेनिक है, ओके है, चीनी ही ये भी। अच्छा, अब क्या होता है जब हम इतनी सारी चीज़ें मिक्स करते हैं तो हमारा जो मिक्सचर है ये पूरा ये कई बार ड्राई हो जाता है। तो ड्राई हो जाए तो थोड़ा सा देसी घी और डाल दीजिए। गैस बंद है, गैस चल नहीं रही है अभी, सब बंद। अच्छा, अब आ गई लड्डू बेलने की बारी, लड्डू रोल करने की। तो भाई लड्डू गरम गरम में मेरे से तो रोल होते नहीं, मैंने ये रखा हुआ है साचा। अब आप हाथ से चाहें तो हाथ से भी रोल कर सकते हैं, लेकिन इतने गरम में मेरे तो हाथ जलते हैं। तो मैंने ये एक छोटा सा सांचा मंगा के रखा हुआ है। इसको अच्छे से स्टफ करके बस तीन तीन लड्डू एक साथ एक ही बारे में आ जाएंगे और बना बना के हम लोग रखते जाएंगे। मैं आपको एक दो सैंपल बना के दिखा रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसको मंगा सकते हैं, मैंने अमेज़ोन से मंगाया था, बहुत ही सिंपल सा है और सस्ता सा मिल जाता है, ज़्यादा महंगा नहीं है। तो ये देखिए, ये मेरा लड्डू तैयार। और ये देखिए पूरे महीने भर का कोटा हो गया। अब रोज़ सुबह चाय के साथ में या शाम की चाय के साथ या जब भी आपका दिल करे खाइए और इन्जॉय कीजिए। और मुझे बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी।
मेरे को आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। आप लोग कमेंट्स करने में बड़े सुस्त हो यार, करते ही नहीं हो कमेंट्स, वेरी बैड। तो <laughs> तो चलो जुड़े रहो, खाते रहो, ऐसी चीज़ें बना बना के। कभी कभी तो चलता है यार, चीटिंग है ये थोड़ी सी, वैसे हेल्दी है लेकिन हाँ देसी घी तो खूब सारा डला हुआ है इसके अंदर। तो बनाओ और मुझे बताओ भाई। जुड़े रहिए Madhu's Food Fun Health के साथ, फिर आऊंगी ऐसे ही कुछ लेकर आप सबके लिए। Bye, take care.